Hello students, welcome to the part 2 of uh, the introduction video of exercise 7.4 और टॉपिक हम कर रहे हैं integrals of some particular functions. पहले वीडियो में हमने छह फॉर्मूले किए थे, ठीक है, और uh, जब मैंने क्लोज किया था तो आई सेड कि बाकी जो चार फॉर्मूले हैं हम नेक्स्ट वीडियो में उनके डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो ये जो चार फॉर्मूले हैं ये मैंने लिखा है seven, eight, nine and ten, ठीक है। और इसके लिए हमें पहले छह फॉर्मूले आने जरूरी हैं, ठीक है। और वो कैसे कैसे है वो देखते हैं। ये जो हमारे पास है d x upon a x square plus b x plus c, आप ये देखिए कि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन की स्टैंडर्ड फॉर्म है और हमने अभी तक डिनोमिनेटर में क्वाड्रेटिक इक्वेशन की स्टैंडर्ड फॉर्म जब आ जाती है तो वो वाले क्वेश्चंस नहीं किए हैं, ठीक है। तो इनको जो हम चेंज कर सकते हैं वो फॉर्मूला वन, फॉर्मूला टू और फॉर्मूला थ्री में चेंज कर सकते हैं। वो क्या है अगर आपको याद हो तो d x upon x square minus a square, इसकी इंटीग्रेशन आप मन में सोचिए, मैं आपको अभी नहीं बताऊंगा, ठीक है। फिर आ, ये हो सकता है हमारे पास second d x upon a square minus x square, और ये हो सकता है हमारे पास d x upon x square plus a square, ठीक है। तो इसकी इंटीग्रेशन क्या है, इसकी इंटीग्रेशन अगर आपको याद हो तो one upon two log x minus a upon x plus a plus c, if you remember. इसकी इंटीग्रेशन क्या है अब हमारे पास one upon two a log a plus x upon a minus x plus c, और इसकी इंटीग्रेशन क्या है one upon a tan inverse x upon a plus c, ठीक है। तो मैंने आपको फॉर्मूले भी ये रिवाइज करवा दिए हैं। दूसरी तरफ ये पहले तीन थे, अब ये जो है ये नेक्स्ट तीन में कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक है। वो क्या है, वो है d x upon x square minus a square और अंडर रूट में, जिसकी इंटीग्रेशन क्या होती है, जिसकी इंटीग्रेशन अगर आपको याद हो तो होती है लॉग एक्स प्लस मॉड में x square minus a square का अंडर रूट प्लस सी। फिर दूसरा आ जाएगा a square minus x square denominator में अंडर रूट में, तो इसकी इंटीग्रेशन क्या है sine inverse x upon a plus c, और तीसरा क्या है x square plus a square पर अंडर रूट में, क्योंकि यहां अंडर रूट लगा है इसलिए ये भी अंडर रूट में, और x plus x square plus a square under root में और मॉड में प्लस सी, लॉग आ जाएगा बाहर। तो ये है इनकी इंटीग्रेशन, आपको पता है।
इन दो को कैसे करेंगे? इनके साथ बहुत सारी छेड़खानी करनी पड़ती है, डिनोमिनेटर न्यूमरेटर को इक्वेट करना पड़ता है और उसके बाद करेंगे। तो क्वेश्चन ये है कि करेंगे कैसे, तो इनको करेंगे कैसे ये बेस्ट समझ में आते हैं हमें जब हम क्वेश्चन शुरू करते हैं, ठीक है। तो हम इनके क्वेश्चंस करेंगे, फिर मैं आपको बताऊंगा कि ये कौन सी फॉर्म है। जैसे मैं आपको बता दूं कि एग्जाम्पल नंबर नाइन का फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट, जो फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट है इस क्वेश्चन की फॉर्म है वो, ठीक है। फिर हमारे पास आ जाएगा क्वेश्चन नंबर यानी एग्जाम्पल नंबर टेन, टेन आ जाएगा हमारे पास इसकी फॉर्म, ठीक है। टेन का जो सेकंड पार्ट है वो आ जाएगा इसकी फॉर्म, और ये फॉर्म हमें क्वेश्चन के अंदर ही मिलेगी, I mean exercise के अंदर मिलेगी, ठीक है। तो कोई इतनी लंबी चौड़ी दिक्कत नहीं है, आपको समझ में आ जाएगा। लेकिन मैं आपको ये बात बता दूं कि आपको टेंथ क्लास का कंप्लीटिंग the square method आना चाहिए। अगर आपको नहीं आता तो एक बार ट्राई जरूर कीजिएगा, आपको आना चाहिए, ठीक है। सो चलिए अब करते हैं हम एग्जाम्पल्स, और शुरू तो करेंगे ऑफ कोर्स एट्थ एग्जाम्पल से। अगर फॉर्मूले आते हैं तो वो डायरेक्टली ही सॉल्व हो जाएंगे। Let's see, बहुत ही ज्यादा ध्यान से देखेंगे, कोई भी जल्दी नहीं मैं मचाऊंगा, बड़े आराम से करेंगे। <clears throat> एग्जाम्पल नंबर एट पार्ट वन है हमारे पास। स्टेटमेंट है dx upon x square minus sixteen. ये हो सकता है एक नंबर में आ जाए, इसे मैं इस तरह से भी लिख सकता हूं, dx upon x square minus four का स्क्वायर। ये कौन सी फॉर्म है? ये है dx upon x square minus a square form, ठीक है। तो हम यहां पे लिख भी लेंगे यूजिंग, देखिए अगर मुझे करना हो तो क्वेश्चन कितना लंबा है, एक नंबर का क्वेश्चन है ये, तो हमें डायरेक्ट फॉर्मूला आना चाहिए, ठीक है। तो मैंने बताया भी था कि ये क्वेश्चन काफी लंबे हो जाएंगे, तो उनको शॉर्ट करने के लिए ये फॉर्मूले होते हैं। Okay, using dx upon x square minus a square is equal to one upon two a log mod में x minus a upon x plus a plus c. जब तक आप ये चीज नहीं करेंगे, बार बार नहीं लिखेंगे अपने क्वेश्चंस में, आपको फॉर्मूले भूलते रहेंगे, ठीक है। सो क्योंकि I know integration में बहुत सारे फॉर्मूले अभी तो ये हैं, फिर आगे आएंगे, फिर उनकी एप्लीकेशन आएगी, तो याद करने का तरीका यही है कि बार बार लेबोरियसली डिलीजेंटली आप इनको मेहनत से लिखते रहिए। अब आप ये देखिए कि इसमें x क्या है हमारे पास इस क्वेश्चन में, x x है, a क्या है, a four है, ठीक है। और यहां पे आ जाएगा फिर one upon two into four log mod x minus four upon x plus four plus c, और यहाँ पे आ जाए, आके हम लिख सकते हैं one upon eight log mod x minus four x plus four plus c. See how easy it is. Second part करते हैं फटाफट से विदाउट वेस्टिंग मच टाइम, क्योंकि आगे बहुत सारा टाइम लगने वाला है। सो, देखते हैं जी सेकेंड पार्ट हमारे पास क्या है। सेकेंड पार्ट है, ध्यान से देखिएगा, dx two x minus x square, ठीक है, ओके। बहुत ज्यादा ध्यान से हम देखेंगे कि हम कर क्या सकते हैं। अगर मैं साइन को एक बार इग्नोर भी करूं तो ए यहाँ एक्स स्क्वायर है, ठीक है, यानी a square plus b square है नहीं है, टू ए बी। तो अगर मैं इसको टू एक्स को ऐसे लिखूं तो two into x into one आ जाएगा, या two into one into x आ जाएगा, तो टू ए बी, तो ये बी वन होना चाहिए। तो हिसाब क्या लगा रहे हैं हम, अगर मैं ऐसे करूं और माइनस अगर मैं कॉमन निकाल लूं, मान लीजिए मैं माइनस कॉमन ही निकाल रहा हूं, तो क्या आना चाहिए, ब्रैकेट में आएगा x square minus two x, ठीक है। कंप्लीटिंग द स्क्वायर करना है हमें, तो याद रखिएगा ए स्क्वायर आ गया, माइनस टू ए बी आ गया, पर बी कहाँ है, तो मैं यहाँ पे लिख लूंगा minus x square minus two x plus one minus one. तो ये कि इतना पार्ट आप देखिए तो ये क्या a square plus b square minus two a b formula नहीं बन गया, ठीक है। सो अगर ये फॉर्मूला बन गया है तो हमारा काम भी हो गया। सो अब आप ये देखिए कि d x minus x minus one का होल स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, और ये अंडर रूट में है, I just forgot to put the under root, ये सब कुछ अंडर रूट के बीच में ही हो रहा है, ठीक है जी, ओके। अब आप ये देखिए कि डी एक्स माइनस को मैं अंदर ले जाऊंगा तो ये क्या आएगा, one minus x minus one का होल स्क्वायर। अब ये कौन सी फॉर्म बनी है, ये बनी है a square minus x square और वो भी अंडर रूट के अंदर। ओके जी, अब आप ये देखिए कि ये हमारे पास x माइनस वन है, यहां सिर्फ x होना चाहिए, यहाँ वेरी-, वेरिएबल होना चाहिए, ठीक है। इन बातों का, छोटी छोटी बातों का ध्यान रखिएगा। तो यहां मैं लिख लूंगा, सब्सटीट्यूशन लगाऊंगा, let x minus one is equal to t, differentiating both sides, तो d x is equal to d t हो गया। अच्छा, अगर ये हो गया है तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, d t upon under root में वन माइनस टी स्क्वायर, ठीक है।
इस तरह से तो लिखा ही जा सकता ना ये। ओके, अब आप ये देखिए कि मैं रूल कौन सा लगाऊंगा, using d x upon x square, sorry a square minus x square under root में, ठीक है। अगर आपको याद हो, मैं दो मिनट आपके साथ बात कर रहा हूं, इन द मीन टाइम आप याद कीजिए कि क्या रूल है। रूल यह है sine inverse x upon a plus c, if you remember it. अब सिंपल सिंपल बात क्या है, x की जगह पे t है, ठीक है, और यहाँ dx की जगह पे dt है, तो लगा लेते हैं जी। Therefore sine inverse x minus one upon a, और a क्या है वन प्लस सी, ठीक है, ये आ जाएगा। या अगर आप इसको आ, मतलब पूरा ही प्रॉपर चैनल करना चाहते हैं तो आप ये ना लिखिए, टी अपॉन वन कर दीजिए प्लस सी, अब टी की वैल्यू डाल दीजिए, ठीक है। So either which way it is comfortable for you. So sine inverse x minus one plus c, ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। सो आंसर लाने के लिए कोई दिक्कत नहीं है, आपको पता होना चाहिए आ कैसे रहा है। ओके, चलिए चलते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ। Okay, part one, d x upon x square minus six x plus thirteen. अच्छा, कुछ बातें मैं आपको सॉफ्ट से ट्रिक्स बताता रहूंगा जो आप ध्यान में भी रखेंगे। सबसे पहली बात है कि यहाँ पे अब हमें इसको x square minus a square की फॉर्म में चेंज करना है, या a square minus x square की फॉर्म में चेंज करना है, या a square plus x square की, या a square minus x square की, जैसा भी होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे माइनस लगा तो फिर एक्स माइनस ए या ए माइनस एक्स की फॉर्म में चेंज होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि आपको यहां लगाना क्या पड़ेगा, completing the square method, that is one thing, ठीक है। दूसरी चीज क्या है कि जब कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड लगाएंगे आप तो आपको आ, ये ध्यान रखना है कि x का कॉफिशिएंट हमेशा, यानी x स्क्वायर का कॉफिशिएंट हमेशा वन होना चाहिए। आई होप कि ये चीज आपको क्लियर है जो मैंने बोली है आपको, ठीक है। ओके, अब आप ये देखिए कि करेंगे कैसे। dx अंडर रूट नहीं है, बहुत अच्छी बात है, ध्यान से देखिएगा। जिन बच्चों ने टेंथ की है GOEL INSTITUTE से, उनको तो शायद ये चीज में थोड़ा सा कंफर्ट लेवल ज्यादा होना चाहिए। Two into x into three. अब आप ये देखिए कि a square two a b, तो बी तीन है, यानी हमारे पास जो है बी का स्क्वायर नहीं है, तो मैं बी का स्क्वायर ऐड कर लूंगा, बी का स्क्वायर लेस कर दूंगा, प्लस जो है हमारे पास थर्टीन है।
ठीक है, तो ये मेरे पास एक फॉर्मूला कंप्लीट हो गया, a square plus b square minus two a b. इन दोनों को सॉल्व करके लिख लिया जाएगा, राइट। चलिए अब देखते हैं कि क्या किया जा सकता है। D x upon x minus three का होल स्क्वायर, नौ माइनस का है, तेरह प्लस का है, तो प्लस टू का स्क्वायर फोर आ गया ना, ठीक है। सो ये चीज मैं आपको बतानी चाहता था। अब हमारे पास ये x square minus a, x square plus a square की फॉर्म है। X square plus a square की तो बात बाद में है, लेकिन पहले तो यहाँ पे सिंपल एक्स होना चाहिए था। Let x minus three is equal to t, ठीक है, तो d t is equal to d x हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आएगा हमारे पास, यहाँ पे आएगा d x oh sorry d t upon t square plus two का स्क्वायर। अब हम आइडेंटिटी कौन सी लगाएँगे, x square plus a square की आइडेंटिटी, और x square plus a square की आइडेंटिटी क्या होती है, one upon a tan inverse x upon a. तो मैं लिख देता हूं यहाँ पे using d x upon x square plus a square, ठीक है, is equal to one upon a tan inverse x upon a plus c. समझे आप बात को, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज पे और देखते हैं कि आइडेंटिटी का यूज कैसे होगा। ओके, यहाँ पे ए क्या है, टू है, और tan inverse x क्या है हमारे पास, t है, और t क्या था, x minus three था। तो ऑलमोस्ट आपको क्वेश्चन का आंसर भी दिख ही रहा होगा। तो देख लेते हैं जी, यहां आ जाएगा one upon a is what, two tan inverse t upon a, और a क्या है हमारे पास, टू प्लस सी, और one upon two tan inverse x minus three upon two plus c, and that is the answer. So easy, ठीक है। हर बार इतना इजी नहीं रहेगा काम, तंग तो करेगा ये, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि हम कर क्या रहे हैं, ठीक है जी। अब देखिए और जरूर इसे ध्यान से समझिएगा। हमारा सेकंड पार्ट है d x upon three x square plus thirteen x minus ten. अभी तक हम क्या करते आए हैं, अभी तक हम ये करते आए हैं कि x के एक्स स्क्वायर के साथ हमारा कोई कोफिशिएंट था ही नहीं वन के अलावा, तो हमने सिंपली कर लिया। अब ये है, ठीक है, इसमें प्रॉपर कंप्लीटिंग द स्क्वायर लगेगा, तो उसको लगाने के लिए मुझे वर्किंग नोट तैयार करना चाहिए अपना, ठीक है। तो यहां पे मैं वर्किंग नोट तैयार करता हूं।
ठीक है, डब्ल्यू एन जब हम रेफर करेंगे तो डब्ल्यू एन वन क्या है हमारे पास, three x square plus thirteen x minus ten is equal to, अगर मैं तीन कॉमन निकाल लूं, मैंने बताया था ना एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट वन होना चाहिए, तो तीन कॉमन निकाल लीजिए, plus thirteen upon three x minus ten upon three, ये आ गया, ठीक है ना। हाँ, अब हम क्या कर सकते हैं, अब हम करेंगे कि कंप्लीटिंग द स्क्वायर लगाते हैं, ए स्क्वायर, बहुत ध्यान से देखिएगा अब, ठीक है, जिन बच्चों को तो याद है वो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद है तो ध्यान से देखिए। Two upon two, thirteen upon three x, कोई फर्क तो नहीं पड़ा, लेकिन टू ए और बाकी बी क्या है, अगर ये सेकंड वाला मैंने बोला था ऊपर वाले, ये हमेशा मैं बताता हूं कि ऊपर वाले टू को कभी नहीं टच करना, नीचे वाला टू कट जाए तो कट जाए, तो ये जो बचा है ये मेरे पास ये बी है, यानी थर्टीन अपॉन सिक्स बचा है, तो मैं लिखूंगा क्या, प्लस थर्टीन अपॉन सिक्स का whole square minus thirteen upon six का whole square minus ten upon three, ये है जी मेरे पास, ठीक है। और इसको मैं ऐसे क्लोज कर देता हूं। अब इसको अगर आपको सॉर्ट आउट करना है तो आप ये देखिए three a square plus b square minus two a b और प्लस टू ए बी, तो ये बन जाएगा x plus thirteen upon six का होल स्क्वायर, और ये तो गया, इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, minus one sixty nine upon thirty six minus ten upon three, ये आ गया है जी मेरे पास, ठीक है। अगर कोई गड़बड़ हो तो बताइएगा। अब देखिए थ्री, बहुत प्यार से ये चीजें करनी है आपको ताकि आपको कभी भी कोई परेशानी ना आए, ठीक है। एलसीएम थर्टी सिक्स आ गया, अगर एलसीएम थर्टी सिक्स आ गया है तो चलिए मैं माइनस कॉमन ले लेता हूं, थर्टी सिक्स रख लेते हैं, one sixty nine plus one twenty और ये आ जाएगा, सो यहां आ जाएगा थ्री इंटू NCERT, ये स्टेप सारे ही गुम, गुमा देते हैं पता नहीं क्यों, ये बन जाएगा two eighty nine which is seventeen का स्क्वायर, तो सेवनटीन अपॉन सिक्स का होल स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है, और ये डिनोमिनेटर में थ्री है। तो अब आप ये देखिए कि ये जो मेरे पास था उसकी जगह पे अब मैं ये लिख सकता हूं, ठीक है, और a square sorry x square minus a square की फॉर्म बन गई है, ठीक है। तो इन बातों का ही आपको ख्याल रखना है। नाउ ठीक है, अब आप ये देखिए कि अगर आप चाहें तो इसको लिख लीजिए let I is equal to, क्योंकि काम लंबे चौड़े ही हैं, I is equal to one upon three, ये वाला थ्री तो बाहर आ जाएगा, ठीक है, d x upon x plus thirteen upon six का whole square minus seventeen upon six का होल स्क्वायर। यहाँ मैं लिख दूंगा वर्किंग नोट वन, ये जो मैं ऊपर करके आया हूं उसके रेफरेंस से ही मैंने वर्किंग नोट लिख लिया है। ठीक है, सो ये चीज हो गई। अब आप ये देखिए कि यहां पे तो कांस्टेंट है तो मेरे को लिखना पड़ेगा let x plus thirteen upon six is equal to t, तो ये क्या आ जाएगा, d x is equal to d t आ जाएगा। ठीक है, अगर d x is equal to d t आ गया तो मैं क्या लिखूंगा, one upon three d t upon t square minus seventeen upon six का whole square. So x square minus a square की फॉर्म बनी कि नहीं बनी, और उसका फॉर्मूला क्या है, उसका फॉर्मूला है, अ, one upon two a log mod x minus a upon x plus a plus c. तो कर लेते हैं जी, यूजिंग, अ, अ, ऐसे लिख लेते हैं, d x upon x square minus a square is equal to one upon two a log mod x minus a x plus a plus c, right. हो गया जी, ये बिल्कुल क्लियर है हमारे पास ये। बस इसी बात का ही ध्यान रखना है आपको कि ए क्या है यहाँ पे सेवनटीन अपॉन सिक्स और एक्स क्या है यहाँ पे टी की फॉर्म में आएगा, ठीक है, और टी क्या था हमारे पास, अ, x plus thirteen upon six. बस ये चीजें आपको याद रखनी है। चलिए मैं करता हूं इसको और let's see आगे क्या होता है, अगले पेज पर चलते हैं। ओके जी, नेक्स्ट पेज आ गया है हमारे पास, तो थोड़ा सा इसको एडजस्ट करते हैं या सो ये आ जाएगा अब हमारे पास d t upon t square minus seventeen upon six का होल स्क्वायर, ठीक है। लो ये तो मैं लिख चुका हूं, ओहो गड़बड़ हो गई। चलिए अगर ये हो गई है तो हम क्या लिखेंगे, one upon two into a seventeen upon six, ठीक है, और इंटू वन अपॉन थ्री लगाना जरूरी है, याद रखिएगा, वो भूलिएगा मत, शुरू में किया किया। Okay, log mod t minus seventeen upon six t my plus seventeen upon six plus c, ठीक है। ओके, अब टी की जगह पे हमारा क्या आएगा, पहले तो इसको सॉर्ट आउट कर लेते हैं, थ्री टू ज़ा सिक्स, ये कट गया तो वन अपॉन सेवनटीन आ गया।
चलिए एक चीज से तो हमारी जान छूट गई। टी क्या है, x plus thirteen upon six minus seventeen upon six upon x plus thirteen upon six plus seventeen upon six plus c, ये चीज हो गई। वन अपॉन सेवनटीन लॉग, ये हमारे पास क्या आएगा अब, हम्म, छः एलसीएम ले लेते हैं और छः छः कट जाएगा तो मैं सीधा ही लिख दूँगा six x plus thirteen minus seventeen upon six x plus thirteen plus seventeen plus c, ठीक है। तो ये आ जाएगा one upon seventeen log six x minus four upon six x plus thirty plus c. अब मैं इसको लिख सकता हूँ ऐसे कि one upon seventeen log two common आ जाएगा और ऊपर से भी टू नीचे से भी टू कॉमन ले लेंगे, तो three x minus two upon three x plus fifteen, ठीक है, प्लस सी। अच्छा अब देखिए, अब सोचने वाली बात है, कुछ टीचर्स यहाँ पे क्वेश्चन को क्लोज करवा देते हैं। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि आपको नहीं करना चाहिए, क्योंकि यहाँ से तीन अभी कॉमन निकल रहा है, तो थ्री एक्स माइनस टू, अब अगर मैं तीन भी कॉमन निकाल लेता हूँ तो एक्स प्लस फाइव, ठीक है, ये मॉड में रहने दीजिए, और यहाँ पे इंटू वन अपॉन फाइव भी आ जाएगा, चाहे आप उसे मॉड में रखें या ना रखें, पॉजिटिव या क्वांटिटी, तो क्या फर्क पड़ जाएगा, ठीक है। अब आप ये इस बात को ध्यान में दीजिएगा, ये जो चीज है ये बहुत ध्यान से देखिएगा आप, one upon seventeen log three x minus two upon x plus five, ये गया मॉड में, ठीक है। और लॉग का अब रूल लगा रहा हूँ मैं, तो रूल क्या है, plus one upon seventeen log one upon five, ठीक है, और ये सारा कुछ प्लस सी। तो अब आप ये देखिए कि ये और ये दोबारा से पूरा कांस्टेंट है तो ये सी बन जाएगा, one upon seventeen log three x minus two upon x plus five mod में प्लस सी, क्योंकि कांस्टेंट को ऐड करेंगे कांस्टेंट के साथ तो क्या आएगा, कांस्टेंट ही तो आएगा, और यही हमारा रिजल्ट भी है। I hope ये चीज आपको क्लियर है।
करते करते एक गलती सी दिख गई है मुझे, यहाँ से मैंने पाँच कॉमन निकाल लिया था, तीन आएगा, ठीक है। सो करने और बोलने के चक्कर में गलत हो गया, बट एनी how I hope ये आपको जो पॉइंट है ये आपको क्लियर है, ठीक है, और ये क्लियर होना भी चाहिए। तो ये चीज क्लियर हो गई। अब चलिए चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, वो और भी अच्छा है। सो देखते हैं उसको ध्यान से। तो थर्ड पार्ट देखते हैं और लिखते हैं। बड़े मजेदार क्वेश्चन होते हैं, समझाने में आपको शायद मैं थोड़ा सा लेंदी कर रहा हूं, आपको लंबा लग भी रहा होगा पर है नहीं है। तो वर्किंग नोट, वर्किंग नोट की बात करते हैं। Working note W N one जो आ रहा है हमारे पास वो ये है, यहाँ पे लेट आई भी लिख लेंगे, अब तो हमें पता है ना, तो चीजों में कोई दिक्कत नहीं है। So five x square minus two x को अब हम आ, अलग से लिख सकते हैं। Five x square minus two x is equal to five common आ जाएगा, x square minus two upon five x आ जाएगा, ठीक है। मैंने आपको बोला था कि इसको टू इंटू टू से मल्टीप्लाई कर लेना, नीचे वाला टू अगर कट जाता है तो ठीक है, ऊपर वाले टू को नहीं छेड़ना। तो देखते हैं यहाँ पे एक्स स्क्वायर फाइव कॉमन आ चुका है, minus two upon two into two by five x, ये और ये कट गया, इसको मैंने छेड़ा नहीं, बाकी ये ए स्क्वायर और ये टू ए और बाकी जो बचा वो बी है, तो क्या बचा one upon five, one upon five का square minus one upon five का स्क्वायर, ठीक है, यही बचा और तो कुछ साथ था नहीं इसके, तो बड़ी अच्छी बात है जी। सो यहाँ फाइव आएगा, a square plus b square minus two a b, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो गया, राइट, या माइनस वन अपॉन फाइव का होल स्क्वायर हो गया, बिल्कुल ठीक बात है जी। तो अब इसे हम अंडर रूट के अंदर लिख सकते हैं। तो बड़े ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे एक छोटी सी गलती हो जाती है बच्चों से, सो उस चीज का ध्यान रखिएगा। Now I is equal to d x under root के अंदर ये सारा कुछ फाइव, ठीक है, एक चीज x minus one upon five का whole square minus one upon five का स्क्वायर, ये चीज हो गई हमारे पास, ठीक है। अच्छा, ये तो अपनी बात गई जी बन। अब क्या कर सकते हैं हम, सबसे पहले तो इस फाइव को बाहर निकालें, पांच जो अंडर रूट से बाहर आएगा तो अंडर रूट फाइव आ जाएगा, तो ये आ जाएगा one upon root five d x upon यहां आ जाएगा x minus one upon five का whole square minus one upon five का स्क्वायर, ये आ गया, ठीक है।
तो इतनी बातें हो गई। अब हम करते हैं let x minus one upon five is equal to t, d t is equal to d x आ जाएगा, ठीक है। तो therefore one upon under root five d t under root के अंदर t square minus one upon five का होल स्क्वायर, ये चीज आ गई थी, बिल्कुल ठीक है। अब हम क्या कर सकते हैं, ये कौन सी फॉर्म है, ये है x square minus a square की फॉर्म। फॉर्मूला हमें याद है, अंडर रूट के अंदर है, लेकिन इस बात को देख के आप ध्यान रखिएगा। अब हम देख लेते हैं कि कौन सा फॉर्मूला यूज होगा। यूजिंग, ध्यान से देखेंगे, dx upon x square minus a square under root में log mod x plus x square minus a square under root में प्लस सी, ये वाला फॉर्मूला यूज होगा, ये आपको आना चाहिए। ओके, अब आप क्या करेंगे, <clears throat> अब हम लिख लेते हैं now d t, d t को लिखने की तो जरूरत नहीं है, अब सीधा इंटीग्रेशन ही कर देते हैं। One upon root five log x की जगह पे क्या आएगा, t plus t square minus, और ए क्या है, वन अपॉन फाइव का होल स्क्वायर, ये अंडर रूट में आएगा, ये मॉड में आएगा, ये सी आएगा, ठीक है। अब one upon under root five log t क्या है जी हमारे पास, टी है x minus one upon five plus यहां पे आ जाएगा x minus one upon five, ठीक है, आ, का होल स्क्वायर। ध्यान दीजिएगा, एक बात बताऊंगा मैं आपको यहां पे, प्लस सी, ठीक है। लेकिन ये चीज क्या है, ये पूरी चीज क्या है अगर आप देखेंगे तो, पूरी नहीं रादर ये इतनी चीज क्या है, इसको तो छोड़ दीजिए, ये इतनी चीज क्या है, इतनी चीज हमारी ओरिजिनल स्टेटमेंट ही तो है। अगर आप देखना भी चाहें तो देखिए, इसी को तो चेंज किया था, ठीक है। One upon root five log mod x minus one upon five plus, और हमारी स्टेटमेंट क्या थी, x square minus two x upon five, और वो भी अंडर रूट में थी, प्लस सी, ठीक है। आप चाहें तो देख भी सकते हैं।
ये देखिए, हमारी स्टेटमेंट ये थी और उसके बाद उसको मैंने कंप्लीटिंग the square से चेंज करके, है ना, हमने ये बनाया था पूरा, ये चीज, ये देखिए, तो ये चीज आ गई हमारे पास। तो इन बातों का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। यूनिवर्सल रूल मैंने बता दिए हैं। चलिए इस वीडियो को मैं यहीं पे क्लोज करता हूं। एग्जाम्पल टेन के दोनों पार्ट्स हमें नेक्स्ट वीडियो में करवाऊंगा आपको, उसमें काफी सारी बातें होंगी, कुछ चीजें समझानी होंगी, सो इस वीडियो की लेंथ काफी लंबी हो जाएगी। Otherwise thank you so much for watching this video so patiently. Have a beautiful day ahead. Bye bye.